प्यारे विद्यार्थियों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है हर घर पाठशाला में। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Folder को लेकर ही, लेकिन इसमें हम सीखेंगे कि Folder को कैसे कॉपी करते हैं और उसको कैसे पेस्ट करते हैं। ठीक है, इसकी एक नई कॉपी तैयार करनी है तो उसको कैसे हम तैयार कर सकते हैं by using two methods. A folder can be copied from one place to another place by using two methods. A folder can be copied, एक Folder को कॉपी किया जा सकता है from one place to another, एक जगह से दूसरी, बाय यूजिंग टू मेथड्स, दो मेथड्स का यूज करके, दो मेथड्स का इस्तेमाल करके। फर्स्ट है यूजिंग कॉपी एंड पेस्ट और सेकंड है यूजिंग ड्रैग एंड ड्रॉप। ठीक है, फर्स्ट मेथड है using copy and paste. The steps to copy and paste a folder are by using copy and paste method से कर रहे हैं अब हम। ठीक है, तो उसके लिए स्टेप्स दिए हुए हैं। फर्स्ट स्टेप है right click on folder that you want to copy. हम क्या करेंगे, जिस Folder को कॉपी करना है उसके ऊपर करेंगे right click and select copy command और उसके बाद सेलेक्ट करेंगे कॉपी कमांड। सेकंड स्टेप है now right click on that location where you want to paste. उसके बाद उस जगह के ऊपर राइट क्लिक करेंगे जहां पर उसको लेकर जाना है, उसकी कॉपी तैयार करनी है एंड सेलेक्ट पेस्ट कमांड और सेलेक्ट करेंगे पेस्ट कमांड। ठीक है, तो चलिए इसको हम प्रैक्टिकली करके देखते हैं। ये हमने ओपन की कंप्यूटर की ड्राइव्स। ठीक है, तो यहाँ पे बने हुए हैं ऑलरेडी फोल्डर्स। ठीक है, जैसे मान लो यहाँ पे सोनू नाम का Folder बना हुआ है, मैं करूंगा इसके ऊपर माउस का राइट बटन क्लिक। ठीक है, और यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे हम कॉपी। ठीक है, अब मान लो ये है ई ड्राइव के अंदर, अब ये हम चाहते हैं कि ये हमें एफ ड्राइव के अंदर भी चाहिए, तो हम क्या करेंगे, एफ ड्राइव के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम जाएंगे बिल्कुल ठीक नीचे खाली जगह के ऊपर, यहाँ पे करेंगे राइट क्लिक दोबारा और फिर यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे पेस्ट। ठीक है, ये देखो ये बन गया यहाँ पे दोबारा से सोनू नाम का Folder। ठीक है, तो इस तरह से हम कर सकते हैं कॉपी एंड पेस्ट। Folder की नई कॉपी तैयार कर ली हमने फर्स्ट मेथड से। इस मेथड को हम बोलते हैं कॉपी एंड पेस्ट। ठीक है, अब सेकंड मेथड है यूजिंग ड्रैग एंड ड्रॉप। अब देखो ड्रैग एंड ड्रॉप, ड्रैग को हम बोलते हैं हिंदी में घसीटना, एंड ड्रॉप और उसको फिर कहीं पे डाल देना।
The steps to drag and drop a folder are, जो इसके लिए स्टेप्स दिए हो ना ड्रैग एंड ड्रॉप के लिए, वो ये हैं। Click the left button of mouse on the folder, हम क्या करेंगे, माउस का लेफ्ट बटन क्लिक करेंगे Folder के ऊपर या File के ऊपर, सेम स्टेप है File और Folder के लिए, ठीक है। And hold down the mouse button, और माउस के बटन को हम होल्ड करके रखेंगे, छोड़ेंगे नहीं। एक बार जो हमने माउस का लेफ्ट बटन क्लिक कर दिया फिर उसको हमने छोड़ना नहीं है, ठीक है। छोड़ना कब है, उसके बाद हम क्या करेंगे, now release the mouse button on the desired location और Folder. उसके बाद हम माउस का बटन रिलीज करेंगे ऑन the desired location, जिस जगह पे हमें वो चाहिए, ठीक है। चलिए इसको हम प्रैक्टिकली करके देखते हैं। जैसे मान लो ये है नेहा, इसकी हमने एक और कॉपी बनानी है ड्रैग एंड ड्रॉप से, तो हम क्या करेंगे, अभी तो ये इसके ऊपर है ना डेस्कटॉप के ऊपर, हम चाहते हैं कि इसकी एक कॉपी इसकी एक कॉपी जो है वो एफ ड्राइव के अंदर भी बन जाए। तो हम क्या करेंगे, देखो एफ ड्राइव को मैंने कर दिया ओपन, इसको हटा लेते हैं यहाँ से, ठीक है। ये देखो एफ ड्राइव ओपन है यहाँ पे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये है नेहा, मैंने यहाँ पे किया माउस का लेफ्ट बटन क्लिक, छोड़ना नहीं है बटन, ठीक है। फिर इसको इस तरह से लेके जाना धीरे धीरे, और देखो यहाँ पे ले जाके इसको छोड़ देना। यहाँ पे बोल रहा है कि ऑलरेडी बना हुआ है, लेकिन मैं इसको कर रहा हूँ replace the file in the destination, ठीक है। ये देखो यहाँ पे भी बन गया नेहा, यहाँ पे भी नेहा, यहाँ पे भी नेहा। मान लो फिर से मैं इसको रिपीट कर देता हूँ, जैसे ई ड्राइव है, मान लो इसको हमने यहाँ पे भी कॉपी करना है तो ड्रैग एंड ड्रॉप से, तो माउस का करेंगे हम लेफ्ट बटन क्लिक, छोड़ेंगे नहीं फिर माउस का बटन, फिर इसको लेके जाएँगे और जिस जगह पे चाहिए या जिस Folder के अंदर चाहिए तो Folder के अंदर भी छोड़ सकते हैं हम इसको। जैसे डी I R to के अंदर चाहिए ना, तो मैंने इसके ऊपर छोड़ दिया इसको, ठीक है। अब देखो डी I R to को चेक करते हैं, इसके अंदर आ गया, ये देखो इसके अंदर भी आ गया, तो जहाँ पे चाहिए वहां पे उसको छोड़ दिया। तो ये है Folder को या File को कॉपी करने के दो methods, by using copy and paste and by using the drag and drop method, ठीक है। I think आप, आपको ये अच्छी तरह से समझ आ गए हैं ये वाले मेथड्स। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर 15 है, what is task bar. Task bar क्या है? टास्क मतलब काम करने वाला, ठीक है, काम करने वाली एक लंबी सी फटी है, ठीक है, टास्क बार उसको बोलते हैं हम, ठीक है। हमारे कंप्यूटर के जितने भी काम चलते हैं ना, सारे के सारे इस टास्क बार के ऊपर ही वो दिखाई देते हैं, वहां पे वो सारे के सारे डिस्प्ले हो जाते हैं टास्क बार के ऊपर, A taskbar is a long row of ribbon or icons that is used to switch between various opened applications. ठीक है तो टास्क बार क्या है? एक लंबी, ठीक है is a long लंबी रो ऑफ़ बटन एक लंबी रो है बटन्स की या आइकन्स की छोटी छोटी इमेजेस की that is used to switch between various open application जिसका यूज़ किया जाता है स्विचिंग करने का। जितनी भी तरह तरह की हमने एप्लीकेशंस ओपन करके रखी हुई होती हैं, ठीक है? कंप्यूटर के हम जितनी भी एप्लीकेशंस ओपन करते हैं ना, वो सारी की सारी टास्क बार के ऊपर दिखाई देती हैं, ठीक है? फिर अगर हमने स्विचिंग करनी है मतलब एक एप्लीकेशन से दूसरी एप्लीकेशन के अंदर जाना है, उसको बोलते हैं हम switch between various open applications. तरह तरह की जो हमने एप्लीकेशंस ओपन की हुई हैं, उनके बीच में अगर हमने स्विचिंग करनी है, एक एप्लीकेशन से दूसरी एप्लीकेशन के अंदर जाना है तो हम ये काम करते हैं टास्क बार के ज़रिए, ठीक है? अब देखो ये है टास्क बार, ये नीचे, ये देखो जितनी भी एप्लीकेशंस हैं, देखो ये खुली हुई हैं इसके अंदर, जिसके अंदर भी जाना हो उसके ऊपर हमने क्लिक कर दिया, ये ओपन हो जाएगी। जैसे इसके अंदर जाना है तो इसके अंदर क्लिक किया, ये ये ओपन हो जाएगी, ठीक है? ये देखो स्विचिंग के लिए जितने भी काम होते हैं यहाँ पे चल रहे होते हैं, यहाँ पे देखो टाइम भी, इसके ऊपर और भी काम होते हैं, वो आगे जैसे कॉन्सेप्ट आएँगे आपके, जैसे आगे क्वेश्चंस आएँगे तो वैसे वैसे वो क्लियर होते चलेंगे, ठीक है? It consist a start button, इसके ऊपर बोला कि एक स्टार्ट बटन लगा होता है, टूल बार बनी हुई होती है, एक टास्क मैनेजर होता है, system date and time setting होती है, ठीक है? ये देखो ये है इसके ऊपर स्टार्ट बटन, ये इसको बोल रहे हैं स्टार्ट बटन, ठीक है? ये है स्टार्ट बटन, ये start button, okay, start button है, सर्च बार बना हुआ है इसके ऊपर, ठीक है? ये इसके ऊपर एप्लीकेशंस, जो भी एप्लीकेशंस काम कर रही हैं वो, और कुछ एक एप्लीकेशंस के यहाँ पे शॉर्टकट बने हुए हैं। इसके अलावा बैटरी भी यहाँ पे दिखाई दे रही है, यहाँ पे नेटवर्क भी यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है और डेट टाइम और सेटिंग भी यहाँ पे आ रही है, ठीक है? टूल्स की बात कर रहे हैं तो इसके अंदर कुछ एक टूल्स भी रहते हैं यहाँ पे, जैसे वॉल्यूम को कम करना हो तो यहाँ से, ठीक है? ये वॉल्यूम को कम करने के लिए और बढ़ाने के लिए, ठीक है? यहाँ पे और भी बहुत सारी एप्लीकेशंस होती हैं जो रन कर रही होती है, वो यहाँ पे डिस्प्ले डिस्प्ले हो रही होती हैं, क्योंकि ये टूल्स हैं यहाँ पे, ठीक है? ये माइक है, अभी माइक ओपन है, मेरी आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है तो माइक यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है? ये एंटीवायरस है, अपडेट नहीं है, क्रॉस लगा हुआ है। ये एक लैंग्वेज भी है, यहाँ से हम लैंग्वेज में भी स्विचिंग कर सकते हैं, ठीक है? और डेट और टाइम की सेटिंग भी यहाँ से, ठीक है? तो ये है हमारी लंबी सी लॉन्ग रिबन, ठीक है, जहाँ पे हमारे सारे के सारे काम चल रहे होते हैं, ठीक है? और बहुत सारी सेटिंग्स भी होती है कंप्यूटर की यहाँ के इस टास्क बार के ऊपर। तो आज के लिए इतना ही कॉन्सेप्ट काफ़ी था, कल फिर नए कॉन्सेप्ट के साथ मिलेंगे। तब तक सभी घर पर रहें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय हिमाचल।